Hi drug experts, welcome to the new video segment of DRx Pharma. Let's be your drug expert. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके फार्मेसी पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके प्रोफेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। फार्मेसी में आप ये पढ़ेंगे, सेमेस्टर में अच्छे मार्क लाएंगे, ये तो कोई दो राय की बात नहीं है, आप बहुत अच्छा कर सकते हैं इसमें, ठीक है। दूसरी बात यह है कि हमारी प्रोफेशन में हमें सर्विस देना होता है, हर एक पर्सन को अपना Balanced diet देना कहीं ना कहीं हमारा एक फ़र्ज़ होता है जो हम कभी भी अदा नहीं कर पाते क्योंकि हमें इतनी नॉलेज नहीं होती है, ठीक है। तो आज हम वो पढ़ेंगे आपका Social And Preventive Pharmacy का यूनिट वन जो है, वहाँ पे आपका एक लेसन है Balanced diet, ठीक है। देखने में बहुत ही छोटा सा वर्ड लग रहा होगा पर बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके प्रोफेशनल पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो Balanced diet क्या है? It is a diet consist of sufficient amount of all necessary nutrients. हम सिर्फ क्या करते हैं कि आपके डाइट में सिर्फ हम जो भी कोई भी लोकेशंस में हो उस तरह से आपका जो डाइट है वो वैरी होता है, ठीक है। आपके लोकेशन से पॉइंट ऑफ वैरी होता है, कल्चर से वैरी होता है, पर हम क्या करते हैं कोई Balanced diet नहीं लेते। आपके हाँ जो भी आपको बनाए के दिया जाएगा वो आप जल्दी से इंटेक कर लेते हो, पर क्या होती है कि हमें क्या चाहिए एक अमाउंट ऑफ ऑल न्यूट्रिएंट्स, क्योंकि एक ही चीज़ आपको कभी भी ऑल न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड नहीं कर सकती, ठीक है। आप सिर्फ कार्बोहाइड्रेट इंटेक करोगे then तो प्रोटीन और लिपिड की डेफिशिएंसी हो जाएगी, और प्रोटीन करोगे तो आपका कार्बोहाइड्रेट और लिपिड की डेफिशिएंसी हो जाएगी, ठीक है। तो हमें क्या चाहिए, एक बैलेंस्ड वे में डाइट चाहिए, ठीक है, जो डाइट आपको प्रिवेंट करे बहुत सारे डिजीज से। डिजीज आपको होने से ही रहा क्योंकि आपका एडिक्वेट अमाउंट ऑफ जो न्यूट्रिएंट है वो आप निकाल रहे हो। तो क्या होती है balance diet? It is a diet consist of sufficient amount of all necessary nutrients that required to our body. हमारे बॉडी को जो जो न्यूट्रिएंट चाहिए होती है, हम अगर उसको सही प्रोपोर्शन में इंटेक करें then हम उसे कहेंगे एडिक्वेट और होलसम, जिसमें कि आपका सारा का सारा न्यूट्रिएंट जो है वो आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए क्यों जरूरत होती है Balanced diet? आपका essential for healthy body and mind, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ बॉडी नहीं माइंड को भी आपका फ्रेश रहना जरूरी होती है, क्योंकि उसे भी एक Balanced diet चाहिए जो Balanced diet से वो न्यूट्रिएंट अपना ऑप्टेक कर सके और अपना डेली रिक्वायरमेंट जो है वो फुलफिल कर सके। ये तो सभी को चाहिए होती है, ठीक है। और दूसरी चीज जो है वो maintain health and sensible body weight.
आजकल ज़्यादातर लोगों को हमने देखा है जो कि ओबेस होते हैं। क्यों? क्योंकि वो पॉजिटिव एनर्जी बैलेंस, जो मैंने पिछले वीडियो में यहाँ पे भी आपको लिंक दे दूंगा, जिसमें कि पिछले वीडियो में आपने बनाया था कि आपका जो पॉजिटिव एनर्जी बैलेंस ज़्यादा खाने से आपका मोटापा होता है, जिसको हम ओबेसिटी कहते हैं, ठीक है। तो no single food will provide all nutrient essential to your body balance diet. एक Balanced diet में कभी भी एक न्यूट्रिएंट नहीं होता, क्योंकि एक न्यूट्रिएंट कभी भी आपको कंप्लीट न्यूट्रिएंट प्रोवाइड नहीं कर सकती। तो हमें क्या चाहिए, सारे प्रोपोर्शन को मिलाकर एक Balanced diet, एक परफेक्ट थाली बनाना है, जो थाली हम खाने से आपका क्या होगा, आप डिजीज को प्रोन नहीं होंगे, ठीक है, आपको कोई भी डिजीज नहीं होगी, क्योंकि हमने क्या किया, बॉडी को जो जो न्यूट्रिएंट की आवश्यकता थी हम सारा का सारा उसे क्या करें, प्रिवेंट करें और उसे जो रिक्वायरमेंट थी हमने उसे प्रोवाइड कर दिया, then हम डिजीज को प्रोन नहीं होते। तो क्या होती है इम्प्रॉपर डाइट में रिजल्ट्स इन, हम क्या करते हैं, ज़्यादातर लोगों का इकोनॉमिकल इशू हो, सोशल इशू हो और फिजिकल इशू हो, तो वो क्या करते हैं, इम्प्रॉपर डाइट हर कोई अभी भी ले रहा है, इसलिए हम ज़्यादा से ज़्यादा डिजीज़ को प्रोन हो रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा आपका एज जो है वो घट रहा है, क्योंकि हम प्रॉपर डाइट को फॉलो नहीं करते। हम क्या कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ मेडिकेशन के ऊपर डिपेंडेंट हो रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पे एक मैं कोटेशन कहना चाहूँगा कि take food as your medicine, not medicine as your food. हम क्या कर रहे हैं अभी, पहले पहले क्या होगा कि हम डाइट नहीं लेंगे ठीक से, then हम क्या करेंगे, सप्लीमेंट्स लेना चालू कर देते हैं। हम कैल्शियम के लिए अभी क्या करेंगे, मेडिकेशन और टैबलेट जो है वो लेंगे, पर हम कभी भी ये नहीं लेंगे कि हाँ डेयरी प्रोडक्ट्स ले लूँगा तो मेरा कैल्शियम जो है बढ़ जाएगा और मीट वगैरह खा लूँगा तो मैं हो जाऊँगा। तो वेगन की बात छोड़िए, पर भी हम क्या करते हैं, अब सप्लीमेंट के ऊपर टोटली डिपेंडेंट हो रहे हैं, ठीक है। वेजिटेबल्स में आपका बहुत ही ज़्यादा फाइबर और मिनरल्स है, पर हमें वो नहीं चाहिए, ठीक है। हमें चाहिए सप्लीमेंट की ज़्यादा से ज़्यादा मुझे बाहर से ही मिल जाए, ठीक है, टैबलेट फॉर्म में हो, कैप्सूल फॉर्म में हो, पाउडर फॉर्म में हो, वो मैं ज़्यादा से ज़्यादा इंटेक कर लूँ और ठीक से हो जाऊँ, ठीक है। पर हमें क्या होती है, नेचर के ऊपर अभी डिपेंडेंट रहना होगा। नेचर के ऊपर आप डिपेंडेंट रहेंगे तभी आप एक बेहतर ज़िंदगी प्रेडिक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो इम्प्रॉपर डाइट में कॉजल, कॉज पुअर ग्रोथ, ठीक है, आपका ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ नहीं होगा। ये मेनली आपका रूरल एरियाज जो हैं, जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस हैं और आपका अफ्रीकन कंट्रीज जो हैं, वहाँ पे आपको देखने को मिलती है poor growth. For poor physical and mental health, ठीक है। बहुत सारे लोगों को मेंटल हेल्थ भी फोकस करना होता है और फिजिकल भी, ठीक है। एक्सटर्नल अपीयरेंस से आप कभी भी किसी को जज नहीं कर सकते वो कि मेंटली फिट है या नहीं है, ठीक है।
और इन्फेक्टियस डिजीज के लिए आप ज़्यादा से ज़्यादा प्रोन हो जाते हैं, ठीक है। और वो आपका कॉज करती है डेथ, क्योंकि मैरास्मस, क्वाशियोरकोर ऐसे प्रोटीन डेफिशिएंसी, ठीक है, आपका, अ, pernicious anaemia, different kind of, अ, आपका vitamin B twelve, B nine deficiency, वो ज़्यादा से ज़्यादा न्यूट्रिएंट का डेफिशिएंसी ही आपका इन्फेक्टियस डिजीज को बढ़ाता है, जो आपका फर्दर डेथ एंड कराता है, ठीक है, पर्सन का डेथ हो जाता है। ओवर डाइट में कॉजेस वेट गेन, ठीक है। आप ज़्यादा से ज़्यादा फूड इंटेक कर रहे हो, हाँ मुझे जल्दी से जल्दी बड़ा होना है तो मैं क्या करूँगा, जितना भी मेरी बॉडी को रिक्वायरमेंट है उससे ज़्यादा मैं खा लूँ तो क्या होगा कि आपका वेट गेन हो जाएगा। वेट गेन को हम ओबेसिटी कहते हैं। और दूसरी बात जो है वो पुअर हेल्थ हार्ट कंडीशन, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा आप खाएंगे तो आपका क्या बढ़ जाएगा, calcium and potassium and different kind of extra cellular nutrients जो है वो बढ़ जाएंगे, तो वो ट्रिगर करेंगे आपके हार्ट को, को वो ज़्यादा से ज़्यादा फंक्शनिंग करे, क्योंकि डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी आपका रिस्पॉन्सिबल होता है हार्ट, ठीक है। आप ज़्यादा से ज़्यादा खाना इंटेक कर रहे हो तो उसे डाइजेस्ट भी तो करना है, वो डाइजेशन में आपका प्रॉब्लम लाता है ये आपका ओवर डाइट, ठीक है। और सबसे बहुत ही डेंजरस जो कि आजकल 90% ऑफ पीपल्स में, क्योंकि हमारा इंडिया अब डायबिटीज़ हब हो गया है। क्यों हो गया है? खा खा कर हम इंसुलिन रेजिस्टेंस डायबिटीज़ को बढ़ावा दे रहे हैं। कहीं ना कहीं क्या होती है कि डायबिटीज़ जो है वो इंसुलिन रेजिस्टेंस, तो टाइप 2 डायबिटीज़ है, वो आपका लाइफस्टाइल ओरिएंटेड डायबिटीज़ है, ठीक है, वो आप खुद लाए हो, वो आपका हेरिडिटरी नहीं है कि आपका टाइप 1 की जैसा ऑटो इम्यूनो डिसऑर्डर नहीं है, ठीक है। आपने खुद अपना लाइफस्टाइल को ऐसे परिवर्तन किया है जिससे कि आप प्रोन हो गए हो कि मैं हाँ अभी मैं टाइप 2 डायबिटिक में हूँ, ठीक है। वो प्री डायबिटिक फेज हो या पोस्ट डायबिटिक फेज हो, वो आपका टोटली डिपेंड करता है आपका डाइट के ऊपर, ठीक है। आप कैसे अपना लाइफस्टाइल को बदल चुके हो, ठीक है, वो लाइफस्टाइल ही आपका डायबिटीज कराने का मेन मोटो फॉलो करता है। सो, अभी हम कम नहीं खाएंगे, ज़्यादा नहीं खाएंगे तो क्या करें, ठीक है। तो हमें क्वेश्चन अभी आएगा what is the solution then, ठीक। हमें कम नहीं खाना है, ज़्यादा नहीं खाना है, तो अभी क्या करें? तो सॉल्यूशन जो है वो बहुत सिंपल होता है। पहला है हमें क्या करना होगा, मॉर्निंग में आपका फ्रूट्स, देन वेजिटेबल्स आपका सलाद करके, देन ग्रेन्स और डाइटरी प्रोडक्ट्स, इन चारों को मिलाकर हमें अभी खाना है, ठीक है। हमें क्या करना है, Balanced diet करना है। आपका fruits, vegetables, grain and dietary products. Dietary product भी बहुत जनों को इंक्लूड नहीं किया जाता क्योंकि इसमें आईजीएफ लाइक प्रोटीन्स होती हैं, जिसे हम इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर बोलते हैं, जिससे कि आप क्या करते हैं कि टाइप 2 डायबिटीज़ जो है उसके लिए प्रोन हो जाते हैं, ठीक है। तो डाइटरी प्रोडक्ट भी हम इंटेक नहीं कर सकते, बहुत सारी केसेस में ऐसी होती है, पर हम क्या करेंगे, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और ग्रेन्स, ये जो तीनों चीज़ होती हैं ये आपका एक कंप्लीट पैकेज होती है खाने का, ठीक है। आप यहाँ से हाँ फ्रूट्स को आप मॉर्निंग में इंटेक कर सकते हो आपके बॉडी वेट के हिसाब से।
इंटू फाइव कर लेना, ठीक है। आपका बॉडी अगर फोर्टी है then five into four then two hundred M G, ठीक है, टू हंड्रेड ग्राम आपको क्या खाना है, आपका फ्रूट्स खाना है सुबह सुबह, ठीक है। देन वेजिटेबल सैलेड को आपका टेन एक्स कर देना है। आपका जितना बॉडी वेट है उसमें टेन मल्टीप्लाई कर दो, जितना आएगा वो आपका वेजिटेबल इंटेक करना है पर डे, ठीक है, जो आपका एसेंशियल न्यूट्रिएंट को भी भर सके और अपना फाइबर कंटेंट जो micro micro nutrient and macro nutrient, इन दोनों को एक इक्विलिब्रियम मेंटेन कर सके, ठीक है। और ग्रेन्स वगैरह में आपका हेवी प्रोटीन होता है, आपको कोई प्रोटीन का सप्लीमेंट ऐसे पाउडर डब्बा डब्बा लेके नहीं जाना है, ठीक है। अब हर वक्त क्या करो कि आप ग्रेन्स जो हैं, ठीक है, शस्य जातीय जो हैं, उन्हें क्या करें, इंटेक करें, जिससे कि आपका क्या होगा, प्रोटीन डेफिशिएंसी बहुत ही कम हो जाएगी, ठीक है। और ग्रेन्स और सीरियल्स जो है वो कहीं ना कहीं हम अभी भूल ही गए हैं, ठीक है। हम पिज्जा बर्गर में अभी फंसे हुए हैं, अभी हमें ये ग्रेन्स और जो आपका सीरियल्स है वो दिखता नहीं है, क्योंकि ये balance diet must contain adequate portion of protein, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को अभी प्रोटीन का डेफिशिएंसी ज़्यादा हो रहा है। क्यों? क्योंकि वो क्या करते हैं कि अपना नेचर से रिक्वायर्ड होने वाले प्रोटीन्स को, एमिनो एसिड्स को नहीं लेते, वो क्या करते हैं, सप्लीमेंट के ऊपर डिपेंड हो गए। तो सप्लीमेंट में जो है वो आपका एक इक्वल प्रोपोर्शन में डिवाइडेड है, ठीक है। पर हमें क्या चाहिए, हमें एसेंशियल और नॉन एसेंशियल में फ़र्क भी समझना है, ठीक है। पर आपका जो प्लांट बेस्ड प्रोटीन होती है वो बहुत ही एसेंशियल और एब्जॉर्ब होने का कैपेसिटी उसका ज़्यादा होती है, तो प्लांट बेस्ड प्रोटीन आप ज़्यादा से ज़्यादा इंटेक कर सकते हो, ठीक। दूसरा है cereals having adequate source of carbohydrate. आप देखिए कि आपका जो कोई भी जो वेगन लोग हैं उन्हें समझ में आ रहा ही होगा कि आपका क्या करें, हम तो मीट नहीं खा सकते, डेयरी प्रोडक्ट नहीं खा सकते, देन हम क्या करें। देन आपको यहाँ पे आपका सोल्यूशन मिल गया कि ग्रेन्स और सीरियल में आपको प्रोटीन मिल गया, ठीक है, आपका प्रोटीन डेफिशिएंसी खत्म हो गया। दूसरा आपका सीरियल्स जो है उसमें लॉट्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट है, ठीक है, तो वो कार्बोहाइड्रेट का डेफिशिएंसी जो है वो भी मसला हल हो गया। देन हम फैटी एसिड की बात करें तो आपका पल्सेस और ग्रेन, ज़्यादातर आपका आलमंड में क्या होती है, आपका ये होती है क्या, आपका nuts contain omega three fatty acid, जो कि एसेंशियल फैटी एसिड है, जो कि आपका बॉडी आपका डाइट से ही बना पाएगा। देन हम डाइट में क्या करते हैं, ओमेगा थ्री फैटी एसिड जो है उसे इंटेक कर ले रहे हैं, ठीक है, जिससे कि हमारा जो फैटी एसिड का कॉन्सेंट्रेशन है आपके बॉडी में जो रिक्वायरमेंट है वो फुलफिल हो जाती है। दूसरी बात करें, एग्जाम्पल हमें क्या क्या तो अगर करना है, हमें ब्राउन राइस को फॉलो करना है। हम नॉर्मल जो व्हाइट राइस जैसे पूरा सफ़ेद चावल जो है उसे इंटेक नहीं करना है, क्योंकि उसका एक्सटर्नल कवरिंग लेयर जो है वो निकाल दिया गया है। देन सिर्फ और सिर्फ चावल खाने से कुछ नहीं होगा, brown rice is more important, ठीक है। ब्राउन राइस हमें खाना है, सोयाबीन आपके प्रोटीन्स के लिए, सीरियल्स आपके कार्बोहाइड्रेट देगा, कॉर्न्स आपका प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट दोनों मिक्स करके देंगे। देन आपका एक प्रॉपर Balanced diet जो है वो पर्टिकुलरली मेकआउट हो जाएगा।
अभी हम बात करते हैं according to the food nutrient board हमारे डेली रिक्वायरमेंट को हमने एक सेगमेंट में डिवाइड किया है, उसे कहते हैं RDA nutrients. RDA means recommended dietary allowances. आपको एक दिन में कार्बोहाइड्रेट कितना लेना है, प्रोटीन कितना लेना है, फैटी एसिड कितना लेना है, मिनरल्स कितना लेना है, ये सारा का सारा जो है वो एक मेल और फीमेल की तरह से डिवाइड किया गया है कि एक मेल को कितना चाहिए, एक फीमेल को कितना चाहिए, वो आपका डिवाइड किया गया है, ठीक है। तो ये क्या है RDA nutrients? These are the levels of intake of essential nutrients that on the basis of scientific knowledge. Scientific knowledge ये टोटली प्रूवन है, ठीक है, judged by the Food and Nutrient Board to be adequate meet the known nutrients need of the practically all healthy persons. एक हेल्दी पर्सन को जो जो न्यूट्रिएंट कितनी अमाउंट में चाहिए वो आपका फूड एंड न्यूट्रिएंट बोर्ड जो है वो डिसाइड करती है। और ये ज़्यादातर सर्वे के माध्यम से होता है कि एक पर्सन को कितनी रिक्वायरमेंट रहेगी अपनी न्यूट्रिएंट्स की फुलफिल करने के लिए, न्यूट्रिएंट की रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए उसे कार्बोहाइड्रेट कितना लेना है, प्रोटीन कितना लेना है, मैक्रो और माइक्रो दोनों न्यूट्रिएंट्स को कितना लेना है, ये आपका डिसाइड होती है। यहाँ पे एक फॉर्मूला आप याद रखिए कि मीन ऑफ गिवन न्यूट्रिएंट्स जो है plus two standard deviation, SD को हम स्टैंडर्ड डेविएशन कहते हैं, ये होते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन, ठीक है। ये होती है आपका फिर जितना भी आप ले रहे हैं प्लस टू स्टैंडर्ड डेविएशन उसमें मिलाना होता है। तो हमें अभी क्या करना है कि मेल और फीमेल में हम क्लासिफिकेशन करते हैं। कैल्शियम आपको पर डे आपका वन थाउजेंड एम जी जो है वो इंटेक करना है। ये पर डे के हिसाब से मैंने लिखा है कि आपको आयरन देखिए मेल को ज़्यादा नहीं चाहिए, फीमेल को क्यों चाहिए, ठीक। ये आपका एक इजी सा आंसर है क्योंकि वो हर वक्त एक फीमेल को अपने पीरियड्स में जो है वो आपका लॉस होती है, आपका ब्लड जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लॉस होती है, तो उन्हें आयरन डेफिशिएंसी ज़्यादा होती है। इन्हें हम क्या करते हैं, आयरन के सप्लीमेंट दे देते हैं या फिर हम क्या करते हैं फॉलिक एसिड के सप्लीमेंट दे देते हैं। पर हमें क्या करना है, उनके डाइट में आपको फॉलिक एसिड जो आयरन के फ्रूट्स हैं और जो वेजिटेबल्स हैं उसे बढ़ाइए, ठीक है। न्यूट्रिएंट्स और सप्लीमेंट के ऊपर आप डिपेंडेंट मत रहिए, ठीक है, क्योंकि प्रोसेस्ड न्यूट्रिएंट और नेचुरल न्यूट्रिएंट में बहुत ही डिफरेंट होती है, ओके। तो हमें क्या करनी है, हमें फॉलो करना है आपका नेचुरल न्यूट्रिएंट्स को, ठीक। और विटामिन सी जो है वो मेल को एटी एम जी, फीमेल को sixty five M G. Vitamin D की बात करें तो 600 इंटरनेशनल यूनिट, I you को इंटरनेशनल यूनिट बोलते हैं, और फीमेल को भी उतना ही चाहिए। विटामिन ए जो है वो आपका मेल में थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए, 1000 माइक्रोग्राम, एंड आपका फीमेल में 840 माइक्रोग्राम की रिक्वायरमेंट रहती है। सोडियम की बात करें, सोडियम में आपका 2000 एम जी एंड आपका फीमेल में भी इक्विवेलेंट रहती है, ठीक है।
तो ज़्यादा से ज़्यादा हमने ये समझा कि Balanced diet जो है वो आपका एक पर्टिकुलर वे फॉलो करती है कि आप कैसे हेल्दी रह सकते हैं, क्योंकि एक ही आपका लाइफस्टाइल और फूड स्टाइल कभी भी आपको एक डिपेंडेंट न्यूट्रिएंट प्रोवाइड नहीं कर सकती। तो हमें क्या करना है, स्टेप वाइज सबको ऐड करके एक कंप्लीट जो है वो थाली बनाना है कि हाँ मुझे अभी सारा का सारा माइक्रो एंड माइक्रो न्यूट्रिएंट अभी मिल गया। देन हमें क्या करना है, उस Balanced diet को फॉलो करते रहना है। तभी हम आजकल के जो क्रॉनिक लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स हैं, जैसे कि हाइपरटेंशन हो गया, ओबेसिटी हो गई, थायराइड हो गया, बहुत सारे डायबिटिक हो गया, इस सारे के सारे डिजीज से हम बच सकते हैं। ठीक है, तो अभी हमें क्या चाहिए, मेडिकेशन की आवश्यकता नहीं, अभी हमें सिर्फ डाइट की आवश्यकता है। ठीक है, जिन्होंने वीडियो को कंप्लीट देखा है, ठीक है, रेडियल वेन को जैसे दबाते हैं ऐसे सब्सक्राइब बटन को भी दबा दो और घंटी को भी बजा दो, क्योंकि आपको रेगुलर अपडेट जो है वो मिलता पाए। ठीक है, आपका रेगुलर अपडेट जो है हमें मिलता रहे। ठीक, और आप कमेंट बॉक्स में आप बताइए कि आप Balanced diet कैसे फॉलो करते हैं, आपका लाइफस्टाइल कैसे है, वो हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। ठीक है, और कोई भी जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में पिन करिए, हम हर एक कमेंट का आंसर देते हैं। ठीक है, तो तभी तक गुड बाय, टेक केयर।